अमेरिका और ईरान के बीच चल रही तनातनी का असर पूरी दुनिया पर देखने को मिल रहा है। हॉर्मुज जलडमरू मध्य इलाके में तेल टैंकरों पर हुए हमले से भारत भी चिंतित है। भारत का ज्यादातर तेल व्यापार इसी रास्ते से होता है। इसी को मद्देनजर रखते हुए भारतीय नौसेना ने भारतीय तेल टैंकरों को इस इलाके से सुरक्षित पार कराने की जिम्मेदारी उठा ली है। नौसेना के जवानों ने मंगलवार को 5 भारतीय टैंकरों को इस खतरनाक इलाके से पार कराया। नौसेना के सूत्रों ने बताया कि हमारा लक्ष्य भारतीय मालवाहक जहाजों को इस इलाके से सुरक्षित पार कराना है। इसके लिए भारतीय नौसेना ने मिशन संकल्प शुरू किया है। नौसेना के जवान मिशन संकल्प के तहत मालवाहक जहाजों पर सवार होकर खतरनाक इलाकों से सुरक्षित पार करा रहे हैं। ऐसे मालवाहक पोतों की सहमति से ही किया जा रहा है। गौरतलब है कि नौसेना ने भारत का झंडा लगे जहाजों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए पिछले सप्ताह से अपने पोत INS Chennai और सुनैना को Gulf Of Oman और फारस की खाड़ी में तैनात किया है। नौसेना इस इलाके की हवाई निगरानी भी कर रही है। इलाके में पोतों के आवागमन पर एयरक्राफ्ट के माध्यम से नजर रखी जा रही है। बता दें कि हॉर्मुज जलडमरू मध्य इलाके में पिछले दिनों 2 तेल टैंकरों में विस्फोट हुआ था। अमेरिका ने इसके लिए सीधे तौर पर ईरान को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा था कि ईरान ने ही जहाजों पर हमला किया है। इसके बाद अमेरिका ने ओमान की खाड़ी में अपने युद्धपोत तैनात कर दिए। पिछले दिनों ईरानी सेना ने एक अमेरिकी ड्रोन को मार गिराया था। ड्रोन गिराए जाने से दोनों देशों के बीच तनाव अपने चरम पर है। धमकियों का सिलसिला रोजाना चल रहा है। अब इस पूरे मामले को लेकर दुनिया दो हिस्सों में बढ़ती नजर आ रही है। फिक्र की बात यह है कि दोनों ही तरफ परमाणु ताकत से लैस देशों की खेमाबंदी है। ऐसे में जरा सी चूक एक भयानक जंग को जन्म दे सकती है। खासकर इस बात को देखते हुए कि ईरान के नाम पर दो सुपर पावर यानी अमेरिका और रूस आमने सामने आ गए हैं। Bureau report, Bharat.